हाँ, अंग्रेज़ी में मैं हूँ रिजवान और इंग्लिश लर्निंग विथ रिजवान के साथ हाजिर हूँ। आज हमारा टॉपिक है typesofnouns. इससे पहले हमने पढ़ा था नाउन। तो नाउन में हमने जो जो चीज़ें पढ़ी थी कि noun is the name of thing, place, person और anything exist in the world, जो हमें दिखाई देता है उसको हम नाउन कहते हैं। तो अब उसके हम टाइप पढ़ेंगे। तो पहला टाइप हम पढ़ेंगे जो है नाउन, इसको उर्दू में कहते हैं इसमें ख़ास। तो प्रॉपर नाउन कौन से हैं? मतलब कोई भी फ़र्ज़ करें किसी शहर का नाम, जैसे न्यू न्यूयॉर्क सिटी। तो न्यूयॉर्क जो है, न्यूयॉर्क दुनिया में किसी एक ख़ास इलाके का या शहर का नाम है, तो इसी वजह से वो किसी जगह का नाम है। जैसे हैदराबाद, हैदराबाद, कायद आज़म। तो ये चीज़ें जो है वो कॉमन नहीं है, ये प्रॉपर है। अगर हम सिटी हैदराबाद की जगह पे सिटी लिख लिख लें तो ये कॉमन हो जाएगा। ऐसे बहुत सारे शहर हैं। तो कायद आज़म के जगह पे अगर हम उसका कायद आज़म का नाम लिख लें तो ऐसे बहुत सारे नाम हो जाएंगे, तो उसका मतलब नाम होगा। तो प्रॉपर नाउन किसी भी ख़ास चीज़ के लिए हम प्रॉपर नाउन इस्तेमाल करते हैं। इसको हम डिस्क्राइब कर चुके हैं। फिर उसके बाद कॉमन नाउन, जैसे मैन, बुक और सिटी, ये सारी चीज़ें कॉमन नाउन कहलाती हैं। नंबर थ्री, अब हम पढ़ेंगे अब हम पढ़ेंगे कलेक्टिव नाउन। वो चीज़ें जैसे नेशन। तो एक फ़र्द का कोई कौम नहीं होता, बहुत सारे फ़र्द मिलेंगे तो नेशन बनेगा। इसी तरह से टीम। तो टीम किसी भी कंपटीशन में या किसी भी मुकाबले में ज़्यादा लोगों का जमा होना, वो उसको हम टीम कहेंगे, एक से ज़्यादा लोगों का। तो इसी तरह से नेशन भी है। इसी तरह से बहुत सारी चीज़ें जो इकट्ठा होती हैं तो उसको हम कलेक्टिव नाउन कह, कहते हैं। नाउन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन ये लफ्ज़ से ही ज़ाहिर है। तो वो चीज़ें जो बज़ाहिर तो हमें दिखाई नहीं देती, लेकिन इनका जो है वो ताल्लुक़ फ़ियर, खौफ और उसके अलावा emotions, feelings, thoughts and ideas. तो ये सारी चीज़ें जो है वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन में आती हैं। ये बज़ाहिर हमें दिखाई नहीं देती, लेकिन ये कंडीशंस या फीलिंग्स में हम देख सकते हैं, तो इनको हम कहेंगे एब्स्ट्रैक्ट नाउन।
अब हम आगे पढ़ें पढ़ेंगे मटेरियल। फेयर है। अब फेयर एक फीलिंग है, इसको हम छू नहीं सकते, मतलब ऐसी चीज़ें जिनको हम छू नहीं सकते बज़ाहिर, जैसे खुशी है, जॉय, तो ग्रीड है, तो ये सारी चीज़ें हम छू नहीं सकते, इनको, इनको हम कहते हैं मटेरियल नाउन। तो हमारा पांचवा जो है वो typesofnoun में हम पढ़ेंगे मटेरियल नाउन में कौन सी चीज़ें आते हैं, जैसे जैसे gold, gold, iron, wood, etcetera etcetera. तो ये सारी चीज़ें आती हैं मटेरियल नाउन में। काउंटेबल नाउन, तो काउंटेबल नाउन कौन से हैं? जो काउंट नाउन तो अपने माना से ही बता रहा है कि वो ज़ाहिर करता है कि कौन सी चीज़ें, वो चीज़ें फ़र्ज़ करें एप्पल, फ़र्ज़ करें चेयर्स, फ़र्ज़ करें पेन्स, तो ये सारी चीज़ें काउंटेबल होती हैं, का मतलब गिनी जा सकती हैं, तो हम इनको कहेंगे काउंटेबल नाउन। एप्पल, चेयर्स और उसके अलावा पेन्स, तो ये सारी चीज़ें काउंटेबल नाउन है। अभी इन इसके मुकाबले में एक और चीज़ है, वो है अनकाउंटेबल नाउन। अनकाउंटेबल नाउन में कौन सी चीज़ें आएंगी? तो अनकाउंटेबल नाउन, मैं इस चीज़ को नंबर इस वजह से नहीं दे रहा यहाँ क्योंकि इस तरह से बहुत सारी चीज़ें अभी भी नाउन में हैं अनकाउंटेबल नाउन्स। तो ये भी अपने मीनिंग से बता रहा है, मतलब जो चीज़ें गिनी ना जा सके, गिनने में ना आए, अनकाउंटेबल नाउन्स। तो उसमें कौन सी चीज़ें, ऐसी कौन सी चीज़ें हैं, मतलब कि फ्लोर, उसके अलावा साल्ट, उसके अलावा वाटर, तो ये सारी चीज़ें जो दाने के हिसाब से ऐसी सारी चीज़ें गिनने में नहीं आती, तो इसको हम कहेंगे अनकाउंटेबल नाउन्स। मतलब हेयर, तो ये जमा है, हेयर मतलब बाल, हेयर्स, तो ये काम नहीं कर सकते। और उसके अलावा वाटर, साल्ट, फ्लोर, ये सारी चीज़ें अनकाउंटेबल नाउन में आती। अब हम अगला टॉपिक जो पढ़ेंगे वो सिंगुलर नाउन। अब सिंगुलर कौन से हैं? जैसे बॉय, तो बॉय की जमा हो गई बॉयज़। इसी तरह से पेन, पेन्स, तो ये सारी सिंगुलर पेन, पेन्स, मतलब वैसे तो ये things, noun is the name of things, मतलब पेन मतलब किसी चीज़, जगह। वैसे ये सारी चीज़ें उनमें आती हैं जो भी चीज़ ज़ाहिर हो, या उसकी कंडीशनली वो ज़ाहिर हो तो हम उसको नाउन कहते हैं। तो बॉय बॉय की जमा बॉयज़, पेन की जमा पेन्स, तो ये सारी चीज़ें उसमें ही आती हैं। तो सिंगुलर नाउन में हमने पढ़ा है कि सिटी और सिटीज़, जैसे सिटी और सिटीज़, जैसे pen pens, man mens, boy boys, girls girls. तो गर्ल सिंगुलर है, गर्ल्स प्लूरल नाउन है। इसी तरह से सिटी सिंगुलर नाउन है और सिटीज़ जो है वो प्लूरल नाउन है। तो ये हैं सारे typesofnoun. अब हमारा अगला जो टॉपिक है वो नए जो है लेसन में हम पढ़ेंगे अबाउट प्रोनाउन। उम्मीद है ये आप टॉपिक आपको समझ आया होगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आप प्रॉपर तरीके से पूरा कोर्स ग्रामर का कर सकें।